पेट फुलाओ, वैक्सिंग स्ट्रिप लगाएंगे, रब करेंगे एंड क्लाइंट को पेट फुलाने के लिए बोलना है, अपोजिट उल्टी दिशा में पट्टी को खींच देना है। तो देखिए इसको नीचे कितने अच्छे।
बहुत दर्द होया भाभी।
Hello everyone, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। गाइज आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है कि समर सीजन में आप किस तरीके से rica wax का यूज़ करके बॉडी के अनवांटेड हेयर्स को रिमूव कर सकते हो। तो देखिए मेरी क्लाइंट की टमी पर कितने ज़्यादा हेयर्स हैं। इनके हेयर्स जो हैं काफ़ी ब्लैक हैं, हार्ड हैं, प्रॉपर तरीके से ब्लीच के द्वारा भी कवर होने वाले नहीं हैं। अगर हमारी बॉडी के किसी पार्ट पर इतने ज़्यादा ब्लैक हेयर्स होते हैं तो ऐसे में जब हम लहंगा वियर करते हैं, क्रॉप टॉप वियर करते हैं या कोई ऐसी ड्रेस वियर करते हैं जिसमें हमारी टमी विजिबल हो रही हो, तो ऐसे में यह हेयर काफ़ी बेकार लगते हैं और इन हेयर्स की वजह से skin काफ़ी ब्लैक लगती है। और अगर हम ब्लीच कर भी लेते हैं तब भी यह हेयर दूर से नहीं दिखाई देते, पर कोई पास खड़ा हो तो उन्हें यह लंबे लंबे हेयर ब्राउन कलर में यानी गोल्डन कलर में अलग से दिखाई देते हैं। तो ऐसे में अगर आपका क्लाइंट बोल रहा है कि मुझे वैक्सिंग करवानी है तो आप वैक्सिंग करवा दें। अगर किसी के कम हेयर्स हैं, जैसे अब इनके थोड़े ज़्यादा हैं, अगर कम हेयर हैं, आपको लग रहा है कि ब्लीच से कवर हो जाएंगे, तो ऐसे में आप उनकी टमी ब्लीच कर दें। और किसी के हेयर बिल्कुल भी नहीं है तो ऐसे में वह डिटैन करवा सकते हैं। तो यह क्लाइंट की चॉइस है और आप उन्हें सजेस्ट भी कर सकते हैं कि वह क्या करवाएं। तो देखिए मेरे क्लाइंट की हेयर ग्रोथ बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे में हमें ब्लीच सजेस्ट नहीं करनी चाहिए अगर आपके क्लाइंट की इतनी हेयर ग्रोथ है।
गाइज अब समर सीजन स्टार्ट हो गया है, तो समर सीजन में हमारी skin में वैक्सिंग करवाने के बाद काफ़ी जलन होती है, कई बार इचिंग हो जाती है। तो ऐसे में अगर आप किसी की प्री ब्राइडल वैक्सिंग करने जा रहे हैं तो आपने ध्यान देना है, आप पाँच छः दिन पहले ही tummy waxing कर दें ताकि क्लाइंट की skin में काफ़ी अच्छा रिलैक्स मिल जाए, क्योंकि शादी वाले दिन उन्होंने लहंगा वियर करना होता है, भारी ड्रेस वियर करनी होती है। अगर आप एक या दो दिन पहले वैक्स करते हैं तो क्लाइंट की skin में बाद में काफ़ी इचिंग और जलन होती रहती है।
गाइस जब भी आप किसी लिपोसोल्यूबल वैक्स का यूज़ करते हैं तो ऐसे में आपने skin को क्लीन ज़रूर करना है और क्लीन करने के लिए आप यूज़ करेंगे pre waxing gel. Pre waxing gel मैंने rica ब्रांड का यूज़ किया है क्योंकि मैं rica ब्रांड की ही वैक्स यूज़ करने जा रही हूँ। प्री वैक्सिंग जेल का यूज़ करने से क्या होगा, क्लाइंट की skin में जो भी डस्ट, धूल, मिट्टी होगी वह बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाएगी, skin काफ़ी नीट एंड क्लीन हो जाए हो जाएगी और जो हेयर आपस में एक दूसरे के साथ चिपके हुए हैं वह भी काफ़ी दूर दूर हो जाएंगे, यानी कि skin काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ होने के साथ क्लीन भी हो जाएगी। अगर अगर आपके क्लाइंट की skin में स्वेटिंग वगैरह है तो वह भी कंट्रोल में आ जाएगा।
और अब मैंने इनके जो हेयर्स हैं कट कर दिए हैं और इनकी जो ऊपर के हेयर्स हैं वह थोड़े छोटे हैं, पर जो इनके नाभि के नीचे के एरिया के हेयर थे वह काफ़ी लंबे थे। तो ऐसे में जब वैक्सिंग स्ट्रिप पुल करते तो काफ़ी पेन होता। अगर आपके क्लाइंट के हेयर्स काफ़ी लॉन्ग है तो आपने उन एक्स्ट्रा हेयर्स को कट कर देना है जो अलग से विजिबल हो रहे हों। अब हम वैक्स की एप्लीकेशन करेंगे। गाइज आपने मॉइस्चर लेवल देख लेना है कि क्लाइंट की skin में मॉइस्चर ना हो।
पेट फुलाओ,
वैक्स की एप्लीकेशन करने से पहले आपने वैक्स का टेम्परेचर ज़रूर देखना है, क्योंकि अब समर सीज़न है तो ऐसे में आपने कोई भी सीज़न हो वैक्स के टेम्परेचर को ध्यान में रखते हुए ही वैक्स की एप्लीकेशन करनी है।
वैक्सिंग स्ट्रिप लगाएंगे,
अगर आपको लग रहा है कि वैक्स ज़्यादा गर्म है तो आप फूंक मार कर देख लें या फिर अपने हाथ पर हल्की सी लगा कर देख लें।
रब करेंगे, then क्लाइंट को पेट फुलाने के लिए बोलना है, अपोजिट उल्टी दिशा को खींच देना।
जब आपको लगे कि वैक्स ठीक है तभी आपने वैक्स लगानी है। और जो सेंटर के हेयर होते हैं उनकी डायरेक्शन मोस्टली सभी की ऊपर से नीचे की तरफ होती है।
तो देखिए बहुत दर्द होएगा।
जो पेट की लाइन होती है बालों की जो अलग से दिखाई देती है, तो वहाँ पर आपने वैक्स की एप्लीकेशन ऊपर से नीचे की तरफ करनी है, वैक्सिंग स्ट्रिप लगानी है एंड skin को होल्ड करते हुए अपोजिट डायरेक्शन में पुल कर देना है।
इतने अच्छे तरीके पेट फुलाओ,
गाइस जब आप वैक्सिंग स्ट्रिप को पुल करते हैं ना तो आपने क्लाइंट को पेट फुलाने के लिए बोलना है। इससे क्या होता है, बॉडी ऑटोमेटिकली भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो जाती है। अब देखिए दोनों साइड के हेयर हमने रिमूव कर दिए हैं। अब नाभि के हेयर्स जो रह गए हैं उनकी डायरेक्शन अंदर की साइड है, तो हम वैक्स की एप्लीकेशन अंदर की साइड करेंगे।
बस थोड़े से हेयर रह गए।
वैक्स मैंने यूज़ की है rica की एलोवेरा वैक्स, जो कि बेस्ट है सेंसिटिव skin के लिए। अगर आप समर सीजन में rica wax यूज़ करने जा रहे हैं तो ऐसे में अगर आपका क्लाइंट फर्स्ट टाइम वैक्स करवा रहा है तो कई बार क्या होता है कि नॉर्मल वाइट चॉकलेट वैक्स वगैरह काफ़ी हार्ड हो जाती है, तो आप rica की एलोवेरा वैक्स यूज़ करें, काफ़ी अच्छी है, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है और सेंसिटिव skin पर सूट कर जाती है, क्योंकि इसके प्रोडक्ट के ऊपर स्पेशली मेंशन किया गया है स्पेशली फॉर सेंसिटिव skin. देखिए कितने अच्छे तरीके से वन टाइम के बाद ही, यानी वन एप्लीकेशन में ही इनके सारे के सारे हेयर जो हैं सेंटर के रिमूव हो गए हैं। अब जो इनके हेयर बचे हैं उनकी डायरेक्शन अंदर की साइड है, यानी कि दोनों साइड के हेयर की डायरेक्शन अंदर की साइड गई हुई है। तो उसी तरीके से हम वैक्स की एप्लीकेशन करेंगे जिस हिसाब से क्लाइंट के हेयर की डायरेक्शन है। गाइस वैक्स करने के लिए जो मैंने प्रोडक्ट यूज़ किए हैं मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखा दिए हैं। मैंने लिया है rica का प्री वैक्सिंग जेल, rica का आफ्टर वैक्सिंग लोशन, वैक्स मैंने ली है rica की एलोवेरा वैक्स। वैक्स को अपने हीटर में डालकर गर्म कर लेना है।
अब हम वैक्सिंग स्ट्रिप लगाएंगे, रब करेंगे। क्लाइंट को पेट फुलाने के लिए बोलना है, हाँ जी पेट फुलाओ और skin को होल्ड करते हुए फुल, then होल्ड करेंगे यहाँ से भी पुल।
वैक्सिंग स्ट्रिप मैंने rica ब्रांड की यूज़ की है और application करने के लिए मैंने वुडन का स्पैचुला यूज़ किया है। अगर आप वुडन का स्पैचुला यूज़ नहीं कर सकते, आपके पास दूसरा स्पैचुला है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं।
तो देखिए कितने ईजी तरीके से इनके हेयर रिमूव हो गए हैं और क्लाइंट रिमूव करवाया है, धीरे धीरे लगाया है, फटाफट करने जा रहे हैं।
पर वुडन के स्पैचुला से क्या बेनिफिट होता है, नंबर एक, जो वैक्स है ना ज़्यादा गर्म नहीं लगती। कई बार स्टील का स्पैचुला है क्लाइंट की skin पर एकदम ज़्यादा सा गर्म लगता है क्योंकि उसका टेम्परेचर भी बढ़ जाता है।
अब हम आ गए हैं नीचे की साइड, उन हेयर की डायरेक्शन भी अंदर की साइड है, तो वैक्स की एप्लीकेशन अंदर की साइड करूँगी मैं।
और वुडन का स्पैचुला अपने आप में ही वुडन है तो क्लाइंट को एकदम से ज़्यादा गर्म नहीं लगता।
rica wax है, जल्दी ही ठीक हो जाती है, तो फिर से वैक्स करेंगे।
गाइस वैक्स तो मैंने rica ब्रांड की यूज़ की ही है, वैक्सिंग स्ट्रिप भी मैंने rica ब्रांड की ली है।
यहाँ पे भी रह गए हैं, वहाँ पर भी लगा देंगे। टाइल की सेटिंग थोड़ी सी
अगर आप rica wax यूज़ कर रहे हैं तो आपने ध्यान देना है कि वैक्सिंग स्ट्रिप को आप ज़्यादा रब नहीं करेंगे, क्योंकि rica wax जो है अपने आप में ही काफ़ी अच्छी वैक्स है, बहुत अच्छे तरीके से skin की हेयर को होल्ड कर लेती है। वैक्सिंग स्ट्रिप को आपने लगाना है, हल्का सा रब करना है, ज़्यादा रब करने की नीड नहीं है। अगर आप ज़्यादा रब करते हैं तो ऐसे में आपके क्लाइंट की skin भी आ सकती है। छोटी छोटी बातों का ध्यान रखते हुए आप वैक्स करेंगे तो समर सीजन में भी ईजिली rica wax का यूज़ हो जाता है।
हो गया हो गया,
देखिए वन साइड इनकी वैक्सिंग हो चुकी है और उस साइड से क्या है, इनकी skin काफ़ी नीट एंड क्लीन लग रही है और दूसरी साइड की जो skin है बिल्कुल ब्लैक दिखाई दे रही है, तो इसका डिफरेंस भी आपको साफ विजिबल हो रहा होगा।
नेक्स्ट हम यूज कर रहे हैं rica wax एलोवेरा की वैक्स एप्लीकेशन करेंगे। जो तेरा जी करे, घर में दोनों चीजें हैं, बस मेरे को दिख मत।
rica wax के काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। rica wax का यूज़ करने से हमारी skin के अनवांटेड हेयर्स जो होते हैं अंडर रूट तक रिमूव हो जाते हैं। हेयर ग्रोथ जो आती है काफ़ी लेट आती है और जो हेयर आते हैं काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ आते हैं। skin की टैनिंग को भी बहुत अच्छे तरीके से रिमूव करता है। नॉर्मल वैक्स से तो डबल या ट्रिपल इससे skin की टैनिंग रिमूव होती है, साफ दिखाई देता है।
एक करके लगाते हैं ये थोड़ी सी
जब हम rica wax का यूज़ करते हैं ना तो रिजल्ट एकदम से दिखाई देता है और कहीं भी हेयर नहीं छूटता। आपके क्लाइंट के सारे के सारे हेयर्स ईजिली निकल जाते हैं।
पेट में चलाती हूँ,
गाइस टम्मी की वैक्सिंग करते समय आपने प्रॉपर तरीके से यह भी ध्यान देना है कि आप कभी कहीं कभी कहीं वैक्स नहीं लगाएंगे, एक तरीके से वैक्स करेंगे।
आराम से देखिए
जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है कि मैंने वन साइड से वैक्स स्टार्ट की थी तो उस साइड को प्रॉपर तरीके से कवर किया, फिर दूसरी साइड आई। सबसे पहले सेंटर के हेयर रिमूव करें। आपने भी इस तरीके से वैक्स का यूज़ करना है।
लगाएंगे ये दर्द हो रहा है, ये बता पहले। गरम लग रही है।
rica wax को यूज़ करने के बेनिफिट्स आपको बता दिए हैं, यूज़ करने का तरीका बता दिया है।
गरम थी, गरम थी, मुझे तो लग रहा है ठंडी हो गई।
अगर आपके क्लाइंट के कुछ हेयर्स रह जाते हैं तो आप केवल वहीं पर वैक्स की रीएप्लीकेशन करेंगे, सारे में वैक्स की रीएप्लीकेशन नहीं करेंगे। वैक्स हो जाने के बाद कभी भी आपने एक्स्ट्रा वैक्स को skin में से रिमूव करने के लिए पानी का यूज़ नहीं करना, क्योंकि इस वैक्स को यूज़ करने के बाद पानी का यूज़ नहीं किया जाता, क्योंकि यह वैक्स पानी से नहीं उतरती। आप यूज़ करेंगे rica का आफ्टर वैक्सिंग लोशन। अगर आपके पास आफ्टर वैक्सिंग लोशन नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल या फिर किसी भी बॉडी ऑयल से क्लाइंट की skin पर मसाज दे दें। इससे skin में जितनी एक्स्ट्रा वैक्स लगी है वह भी रिमूव हो जाएगी और क्लाइंट की skin में काफ़ी अच्छा रिलैक्स मिल जाएगा। और गाइज अगर आपको मेरे चैनल की वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank.